विधान परिषद की शिक्षक निर्वाचन सीट nagpur के चुनाव के लिए प्रचार थम गया है। 30 जनवरी को मतदान होगा।
शनिवार को प्रचार थमने के साथ ही मतदाताओं से संपर्क तेज हो गया है। बूथ व्यवस्थापन से जुड़े कार्यकर्ताओं के अलावा उम्मीदवार के प्रतिनिधि शिक्षक मतदाताओं से संपर्क साध रहे हैं। सामाजिक समीकरण का भी ध्यान रखा जा रहा है। चुनाव में 22 उम्मीदवार हैं। मत विभाजन का अनुमान है। अधिकाधिक मतदान के लिए राजनीतिक दल व संगठन रणनीतिक प्रयास कर रहे हैं। चुनाव के आरंभ से ही राजनीतिक दल व नेता दांव पेच चलते रहे। नामांकन वापस लेने तक चुनाव का वातावरण बदलता रहा। दो बार चुनाव लड़ चुके नागो गणार को शिक्षक परिषद ने दो माह पहले ही उम्मीदवार घोषित कर दिया था, लेकिन उन्हें समर्थन देती रही भाजपा ने नामांकन भरने के दो दिन पहले ही उन्हें समर्थन दिया। महाविकास अघाड़ी की ओर से शिवसेना ठाकरे गुट के गंगाधर नाकाड़े ने नामांकन दर्ज कराया, लेकिन बाद में नामांकन वापस ले लिया। उसके बाद कांग्रेस नेताओं की पसंद के तौर पर विदर्भ माध्यमिक शिक्षण संघ के सुधाकर अड़वाले को महाविकास अघाड़ी का उम्मीदवार घोषित किया गया। उधर शिक्षक भारती के राजेंद्र झाड़े चुनौती देने लगे। उन्होंने दावा किया कि विधान परिषद की स्नातक निर्वाचन सीट के समय ही उन्हें चुनाव में समर्थन के लिए कांग्रेस का आश्वासन मिला था। झाड़े के समर्थन में कुछ कांग्रेस नेता खुलकर बोलने लगे। विधान परिषद शिक्षक निर्वाचन क्षेत्र के चुनाव के लिए प्रचार शनिवार शाम चार बजे खत्म हो गया। सोमवार 30 जनवरी को सुबह आठ बजे से शाम चार बजे तक मतदान होगा। वोटों की गिनती 2 फरवरी को होगी। चुनाव आयोग ने स्पष्ट निर्देश दिया है कि शाम चार बजे के बाद कोई भी प्रचार न करें। किसी भी प्रकार का व्यवहार पाए जाने पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। जिले में तिरालीस मतदान केंद्रों पर वोटिंग होगी। इसके लिए करीब ढाई सौ कर्मचारी काम पर लगे हैं। अजनी रेलवे स्टेशन के पास सामुदायिक भवन में सुरक्षा भवन बनाया गया है और 30 तारीख को मत पेटियां एकत्रित की जाएंगी। मीडिया के लिए यह एक कक्ष भी बनाया गया है। कुल 22 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। nagpur विभाग के छह जिलों के 124 मतदान केंद्रों पर मतदान होगा। इसके लिए nagpur जिले में तिरालीस, वर्धा जिले में 14, भंडारा जिले में 12, गोंदिया में 10, चंद्रपुर में 27 और गढ़चिरौली जिले में 18 मतदान केंद्र निर्धारित किए गए हैं। शिक्षक वोटिंग कर सके इसलिए शिक्षकों को 30 जनवरी को विशेष आकस्मिक अवकाश स्वीकृत किया गया है। यह अवकाश कर्मचारियों को देय आकस्मिक अवकाश के अतिरिक्त होगा। जिन स्कूलों में मतदान केंद्र है वहां स्कूलें बंद रहेंगी। अन्य स्थानों पर नियमित स्कूल होंगे। मतदाता मतदान करने जाते समय mobile phone, pen, pen camera, कोई अन्य इलेक्ट्रॉनिक गैजेट लेकर ना जाएं। किसी भी प्रकार की आपत्तिजनक वस्तु को अंदर ले जाने पर पाबंदी है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.